बिजेपी नाकी एबार भोचे आक्षो पंच राशनो ट्वाप काते पार्वेना भविशत बानी के कोड़ेशेन एई भविशत बानी कोड़ेशेन राहुल गांधी कंग्रते प्राक्तों शबापती जिनी निजेई जानेन ना वनार्थ तेके जिद्वेन कीना शेई राहुल गांधी कथा बोलचेन बिजेपी राशन शंखानी आपना देर शकल के आमार विनाम्ब्रो प्रणाम देख चुरे मोदी जर दुहाचार चोद्दोर मोदी मैजिक आखोनो अटोर आपनार शपनो आमार संकल्पो आग देके जखोन एई चित्रो तकोन राहुल गांधी रवोस्था देखोन आमेठी ते निष्चे थारबेन तेरपे एचो लगियाचेन निरापोच जोन वनाडे किन्दो वनाडेव राहुलेर जोय प्रोष्णो चेंधेर मोखे कारोन जार भरोशाय आमेठी छेरे राहुल वनाडे एशचीलेन शेई ने ताव हाथ छेरे धूरचेन पद्दो फूल वनाडे कॉंग्रेसेर शाधरन शौंपा दोग पी एम सुधाकरन जोग दियाचेन बीजेपीते शेई राहुल भविश्वत बानी कुरचेन बीजेपीर आशोन शौंखानिये सीज का प्रेडिक्शन तो नहीं करता हूँ जेनरल बात कह सकता हूँ कि बीजेपी को मुझे लग रहा था 15-20 दिन पहले कि 180 से 180 तक जाएंगे अब मुझे लग रहा है 150 तक जाएंगे हर स्टेट में हमें रिपोर्ट मिल रही है कि हमारा चुनाओ इंप्रूव कर रहा है और अंडर कर रहा है हाश्रक और मौन्तोप पुषू ने पाल तक होथा गेरवा ब्रिगेडेर मोदी जी के नित्रत्तों में फिर से भारती जनता पार्टी नित्रत्तों की एंडिय की सरकार बनने जा रही है इसमें कोई संदे होना ही नहीं चाहिए और मुझे लगता है कि बेपक्स के जूट का प्रदाफास भी जनता जनार्दन के द्वारा क्या जा रहा है अब इसमें कोई संदे नहीं होगा कॉंग्रेस तो पिछली बार कह रहे थे हम पूरन बहुमत में आ रहे हैं उससे पिछली बार भी कह रहे थे हम गरंटी लेते हैं कि बीजेपी को तो वोटे सीटे ही नहीं आएंगी देखिए अब राहूल गांधी बिचारे जिसीज़ की करें जिनको बलतकार और ब्रिष्टाचार का अंतर नहीं पता उपचारे हमारे आंपड़ों पे बोलें मुझे लगता है ये ठीक नहीं होगा इंडी गठवंदन के सयोगी दल और ये शहजादे दोनों ये तो यही चाते हैं लेकिन इनके मनसूबे कभी पूरे नहीं होते हैं ये पहले भी कठे आयते साथ साल पहले जनता ने इनको साफ कर दिया था और इस बार फिर इन भ्रष्टाचारियों के गठवंदन की सफाई होगी लोगों ने मन बक्का बना लिया है और राहुल जी को मैं इतना कहना चाता हूँ ना 2014 में ना 2019 में आपको जनता ने जिताया इस बार भी कॉंग्रेस की लड़ाई केवल 40 पार करने की है और भाजबा को जनता पूर्ण बहुमतर 400 पार करने का शीरगा की है एक याके खाली होगछे कांगसेर खोर संचेर निरुपम गौराब बल्लवेर मोतो ओजुन दार नेता देर पर एबार हात चरेचेन रोहन घुपताओ लोग शाभा भोटेर आगे एई तालीका ख्रोमोशो चाओरा होचे एई आबू हेओ राहूल गांधिर जोती श्ट्रचा जोल छेई सिया पाखी थाक बना था सोनिया तो नाई मोविश्चत बानी कोटे चार छेनना विपाब लिप पांगला कौंग्रेशेर प्रकाशेतो निर्वाचोनी इस्तेहार अरे बंग शेई इस्तेहारे बीतोर के तुच्छी लोई यारे बार शेई बीतोर के नोतून माप्चा जोलो राहूल गांधिर एटी बोक तब्बो जे मोन तब्बो के हातियार कोरे नोतून कोरे मोईदाने गिरू अपरिगेट अरे बीतोर के लिएक फेस्टों में हमने करांतिकारी काम करना है पहला काम जाती जनगरना इस से सब की गिंती हो जाएगी सब को पता लग जाएगा किसकी कितनी अबादी उसके बाद एकनोमिक सर्वे होगा फाइनेंशल सर्वे होगा हिंदुस्तान की सब संस्ताओं का सर्वे होगा सबको पता लग जाएगा हिंदुस्तान के धन में किसकी कित्ती भागिदारी है राहुल गांधिर एई मांतोब्बेर पड़ी जोड शमालो चुना भीजेपीर बीजेपीर प्रुष्णो कोतो दिन पोर्जुन्तो जातपाते नमे बिभाजन कोड़बे कॉंग्रेस पहला काम जाती जन्गर्ना इससे सब की गिंती हो जाएगी सबको पता लग जाएगा किसकी कितनी अबादी उसके बाद एकोनोमिक सर्वे होगा फाइनेंचल सर्वे होगा हिंदुस्तान की सब संस्ताओं का सर्वे होगा वीडियो टी सोशल मीडिया इस श्यार कोड़े छेन विजेपीर आईटी सेलेट प्रुथान अमित मालू भियो मैं आपसे सर्विया कह रहा हूँ आप जग जाओ आपको लूटा जा रहा है 24 गंटे आपको लूटा जा रहा है और आप देखते जा रहे हो लोक्षभा वोटू पलोक्की कॉंग्रेस जी इस्तिहार प्रकाश कोड़े छे खोमोता हेले कॉंग्रेस नाखिता बास्तवान कोड़े जुगांतो काड़ी काज कोड़ते छोले छे बीजे पीर दाबी कॉंग्रेसर इस्तिहारे शंगी हुबो हु महील रहे छे उनिशो छोत्तिरी शाले प्रकाशितों मुस्लिम लिगेर इस्तिहारे शंगी बदलकार यमारी माताओं बहनों के संपत्ति जिन्ने का भी खेल खेला जा रहा है उनका मंगल शुत्रा उस पर लोगों की नजर है माताओं बहनों का सोना चुराने का इरादा एतो बाच्छोड पाउर दुहाजार छोई शाले डिसेम्बर माशे प्राक्तन प्रधाण मंत्री मन्मोहन सिंगेर एकृटी मंतोब्ब uh भीतार केर केंद्रे राहुल गांधेर एई मंतोब्ब जेभाबे भीतार को दाना भेदहे छे ताते निर्भाज ओने एर प्रभाप पोर्वे बोले मोने कोर छे राजनोईतिक महल रिपाब्लिक बांगला आकांसान के नरूप बिकास के कारे हो सकें ये पहली बार देश के अंदर देखनी को मिला है बिकास और विरासत का एक अद्बुत समनवे प्रधानमंतरी मोदी जी की पैचान है और इस दिसा में जो कारे हुए है वो अद्बुत है हम लोग जब जनता से इन मुद्दों पे चर्चा करते हैं तो पब्लिक का रिस्पॉंस भी इस बात को लेके आता है देखने को मिलता है पांसो वर्सों का अंतिचार समाप्त करते हैं और योद्ध्या में प्रभु स्री राम लला का पुनह बिराजमान हो जाना एक इवल बिराजमान नहीं बल्कि इन सभी नग्रियों की कायकल्प भी हुई है कासी में अगर आप देखेंगे पहले पचास लोग एक साथ वहाँ पे बाबा विश्वनाजी का दर्शन नहीं कर पाते थे आज पचास जार लोग एक साथ भी आ जाएं कोई समरस्या नहीं अयोध्या में पहले 500 लोग अगर अयोध्या में आ जाएं तो बड़ा संकट खड़ा हो जाता था आज 5 लाख लोग एक साथ आ जा रहे हैं कहीं कोई समस्या ने ऐसे ही अन्या आस्ता से जुड़ेवे केंद्रों के इबारे में भी एक नया सुरूप हम सब को देखने को मिला जन्ता जनारदन का जो अपार इसने मोदी जी को प्राप्त हो रहा है पुरे देश के अंदर उस अपार इसने को ध्यान में रखते हुए हम इस बात को कह सकते हैं कि जो देश के अंदर स्वर गूंज रहा है कि फिर एक बार मोदी सरकार उस स्वर के साथ आम जन्ता फिर से मोदी जी के नित्रत्तों में प्रचंड बहुमत की सरकार बनने के लिए पूरी प्रतिबता के साथ कारे कर रही है झाल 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 झाल